हेलो गाइस, कैसे हो? तो ये है Minecraft की रैंडम फैक्ट कंपाइलेशन। मतलब मैंने आज तक जितने भी Minecraft के फैक्ट बनाए हैं उसमें से सबसे top, सबसे बढ़िया आपको एक ही वीडियो में देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड ऑब्वियसली ये वाली वीडियो काफी ज्यादा लंबी होगी, तो वीडियो को यार पूरा देखना। मैं आपसे मिलूंगा वीडियो के एंड में और एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट भी करनी है, तो वीडियो के एंड तक जरूर देखना। नंबर 41। तो Minecraft का तो आपको पता ही होगा कितना ज्यादा पॉपुलर गेम है। इनफैक्ट 2020 में सबसे ज्यादा देखा जाने वाला यूट्यूब पे गेम भी Minecraft ही है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो इसका पहला वाला वर्जन था Minecraft का, वो सिर्फ 6 दिन में बन के रेडी हो गया था। और इसका पहले नाम Minecraft नहीं बल्कि केव गेम था। बड़ा ही अजीब नाम था वैसे। और क्या आपको पता है स्वीडन में एक ऐसी स्कूल है जिसमें 13 साल के बच्चों के लिए Minecraft खेलना नहीं मना नहीं है बल्कि कंपलसरी है। जी हाँ, वहां पे Minecraft खेलना कंपलसरी है 13 साल के बच्चों के लिए, क्योंकि Minecraft खेलने से आपकी रिसोर्स मैनेजमेंट और फ्यूचर प्लानिंग की स्किल इंप्रूव होती है। ऐसा स्कूल इंडिया में क्यों नहीं है यार? नंबर 40। तो Minecraft के अंदर काफी सारे अलग अलग टाइप के पेड़ होते हैं। सबसे अलग अलग वुड्स मिलती है और इनसे अलग अलग स्लैब्स भी बना सकते हैं। लेकिन ये वाली वुडन स्लैब आपने शायद पहले नहीं देखी होगी। आप सोच रहे होंगे इसे तो हम रोज ही देखते हैं, लेकिन इस वाली में और इस वाली में बहुत फर्क है। इसका नाम है पेट्रीफाइड ओक स्लैब, जो कि आपको सिर्फ क्रिएटिव मोड में ही मिलेगी। इसका टेक्सचर दिखने में तो एकदम वुडन जैसा, लेकिन असली में ये एक स्टोन स्लैब है। इसको आप एक्स से तोड़ोगे तो बहुत टाइम लग जाएगा और पिकैक्स से तोड़ो तो एकदम से टूट जाएगी। और सबसे इंपॉर्टेंट फीचर तो मैं इसका बताना ही भूल गया, नॉर्मल वाली ओक स्लैब पे अगर आप आग लगाओगे तो थोड़ी देर में जल जाएगी, लेकिन इस पे तो भाई आग ही नहीं लगती है। पता नहीं यार ये Minecraft में डाली ही क्यों है। नंबर 39, ट्राइडेंट सबने देखा है और ट्राइडेंट के ऊपर अगर हम लॉयल्टी की इंचेंटमेंट लगा देते हैं तो जैसे इसको हम हिट करते हैं ये मालिक के पास वापस आ जाता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि अगर अपनी इन्वेंट्री फुल होएगी तो ये कहाँ जाएगा? Let's find it. ये हमने इसको फेंका और ये हो गई अपनी इन्वेंट्री फुल। अरे भाई ये तो डांस कर रहा है मस्त वाला। नंबर 38, ये बात बहुत ज्यादा नॉर्मल है कि जो मॉब्स होते हैं वो फेंस को नहीं टाप सकते हैं। अभी मैं आपको थोड़ा अलग कॉन्सेप्ट बताता हूँ। तो Minecraft के अंदर आपने रेलवे लाइन अगर बिछा रखी है तो मॉब्स भाई उसको भी नहीं टाप सकते। बड़ा ही अजीब कॉन्सेप्ट है, लेकिन आपके काफी ज्यादा यूजफुल आ सकता है क्योंकि आप उनको मार सकते हो, लेकिन भाई वो रेल्स को बिल्कुल भी क्रॉस नहीं करेंगे। और ज़ॉम्बीज को मारने के लिए तो एक बहुत ही ज्यादा ओपी वाली चीज है। बस आपको एक फेंस लेनी है, उसके ऊपर कारपेट रख देनी है, फिर ज़ॉम्बी को आप इजीली मार सकते हो और आपको वो टच भी नहीं कर पाएगा। नंबर 37, और आपने ये छुटकू वाला ज़ॉम्बी तो देखा ही होगा, वो ज्यादा ही परेशान करता है। तो ये छुटकू वाला ज़ॉम्बी हमेशा छुटकू ही रह जाता है। Minecraft की जितनी भी एंटिटीज है वो कभी ना कभी बड़ी होती है, हमेशा ग्रो होती है, लेकिन ये छुटकू वाला ज़ॉम्बी हमेशा छुटकू ही रहता है। जब से Minecraft बना है ना, जब से भाई ये छोटा ही है बेचारा। जैसे बेबी ज़ॉम्बी या फिर बेबी विलेजर होता है ना, वैसे यार बेबी क्रीपर भी होना चाहिए था, एकदम छोटे धमाके वाला, फिर तो और ही मजा आता। नंबर 36, एंड क्या आपको पता है कि आप अपने मॉब्स जो होते हैं ना, मतलब आपके पेट वगैरह या फिर ज़ॉम्बी वगैरह, किसी को भी पोशन दे सकते हो और उस पे वो वर्क भी करेगा। ये शायद आपको ऑलरेडी चीज पता होगी।
मान लो कि आपको एक काव और एक शीप नेदर में एक जगह से दूसरी जगह पे ले जानी तो आपको उसको ऐसे ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बट यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो splash potion of fire resistant फिर आप उसको लावा में भी स्विम करवा के एक जगह से दूसरी जगह पे ले जा सकते हो। एक चीज़ बिल्कुल ध्यान रखना कि गलत पोशन नंबर 35 पिस्टन के बारे में तो आपको पता ही होगा, ये Minecraft के अंदर ब्लॉक खिसकाने के काम आता है। लेकिन कुछ ऐसे भारी ब्लॉक्स होते हैं जिसको खिसकाना इसके बस की नहीं है, जैसे कि अपना ऑब्सिडियन या फिर बेडरॉक यहाँ पे भी एक ट्विस्ट है। अगर आप एक साइन बोर्ड पे भारी लिख दोगे ना, भारी मतलब B H A R I तो पिस्टन इसको खिसका ही नहीं पाएगा। ठीक है भाई, मैं मज़ाक कर रहा हूँ। तो पिस्टन यार लिटरली आयरन के ब्लॉक को खिसका सकता है, डायमंड के ब्लॉक को खिसका सकता है, वो काफ़ी ज़्यादा हैवी होता है, लेकिन इस ढाई सौ ग्राम के साइन बोर्ड को नहीं खिसका सकता, चाहे उस पर कुछ लिखा हो या फिर ना लिखा हो। नंबर थर्टी फोर तो क्या आपको पता है Minecraft के अंडर वाटर आप मैक्सिमम स्पीड कैसे अचीव कर सकते हो? सर्वाइवल की बात कर रहा हूँ, कमांड लगा के तो लाइट की स्पीड से भी जा सकते हैं। जो अपनी नॉर्मल स्विमिंग होती है वो वॉकिंग से तो यार काफ़ी ज़्यादा फास्टर होती है। एंड अगर हम अपने बूट्स में डेप्थ स्ट्राइडर लगा दे तो फिर और ज़्यादा स्पीड बढ़ जाती है। एंड अगर आपको डॉल्फिन का इफ़ेक्ट मिल गया, जिसे कहते हैं हम डॉल्फिन ग्रेस, तो फिर और ज़्यादा तगड़ी स्पीड हो जाएगी। लेकिन ये मैक्सिमम नहीं है। मैक्सिमम करने के लिए आपको एक ट्राइडेंट चाहिए होगा, उसके ऊपर आपको लगानी पड़ेगी रिप्टाइड, और फिर आपकी स्पीड और ज़्यादा इंप्रूव हो सकती है। कंपैरिजन तो आपको दिख ही रहा होगा। नंबर थ्री थ्री लावा के बारे में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है, थोड़ी बहुत बातें कर ही लेते हैं ना। अगर कोई लावा के अंदर जाके कूद जाता है तो भाई वो वहीं खत्म हो जाता है, और वहीं पे लावा से भरी हुई बाल्टी हम हाथ में ले सकते हैं। रियल लाइफ में लावा को कुछ ऐसे हैंडल करते हैं, और यहाँ अपना बंदा एकदम थग लाइफ के साथ इजीली इसको पकड़ पा रहा है। तो आयरन के बकेट में हम लावा कैरी कर सकते हैं, और वही आयरन के बकेट अगर हम लावा में फेंक दे तो वो जल जाती है। नंबर थर्टी टू पहले एंडरमैन के आईज ग्रीन हुआ करती थी, ना कि पर्पल, और पहले से मतलब बहुत पहले, और इसलिए शायद जो पोर्टल फ्रेम और एंडर आई वगैरह होती है वो ग्रीन कलर की होती है, ना कि पर्पल कलर की। और क्या आपने कभी एंडरमैन को ढंग से कभी सुना एकदम विस्तार से? क्योंकि इसकी जो लैंग्वेज होती है वो काफ़ी ज़्यादा एकदम अलग होती है, उसको एंडरमैन लैंग्वेज कहते हैं। नॉर्मल इंग्लिश होती है उसको बिल्कुल अपोजिट, मतलब एकदम रिवर्स में होती है। तो अगर मैं आपको बोलूं हेलो तो एंडरमैन बोलेगा ओले। काफ़ी ज़्यादा अलग सी लैंग्वेज है वैसे ये। तो ये आपके सामने है एक एंडरमैन की वॉइस, और अगर हम इसको पूरा रिवर्स करके फिर सुने तो कुछ खास समझ तो अभी भी नहीं आया, फिर भी भाई तंग तो बहुत करता है यार ये एंडरमैन। और इनकी सबसे बड़ी कमजोरी है पानी, अगर इनसे लड़ने जाओ तो पानी तो जरूर लेके जाना, और इनको सिर्फ स्वॉर्ड से ही मारना, क्योंकि जो प्रोजेक्टाइल होती है बो वगैरह स्नो वगैरह, उनसे इनको कुछ फर्क नहीं पड़ता, बल्कि ये और टेलीपोर्ट हो जाते हैं। तो पानी तो यार जरूर लेके जाना। मैं तो कहता हूँ पूरा जो एंडर ड्रैगन की जगह उसको पूरा पानी से ही भर देना। नंबर थर्टी वन सबसे ज्यादा रेयरेस्ट और कौन सी है? डायमंड भी काफी ज्यादा रेयर होते हैं। बारह सौ ब्लॉक में आपको सिर्फ एक डायमंड देखने के लिए मिलेगा, लेकिन अगर आप उसको अच्छी जगह पर ढूंढोगे तो आपको पहले ही दिन ही डायमंड मिल जाएँगे। और बात करें हम एंशिएंट डिब्रीज की, जो कि 1.16 में ऐड हुई है, वो डायमंड से ज़्यादा रेयर होती है और इससे हम Minecraft में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट टूल और आर्मर बना सकते हैं। इसको ढूँढने के लिए आपको नेदर में जाना पड़ेगा और नेदर वैसे ही भयानक सी जगह है। और एक अच्छी डायमंड की पिकैक्स तो यार ज़रूर लेके जाना। 14 या 15 लेवल पे आपको सबसे ज़्यादा एंशिएंट डिब्रिज देखने के लिए मिल जाएगी। आयरन पिकैक्स से इसको तोड़ने की कोशिश मत करना, नहीं तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। लेकिन सबसे ज़्यादा रेयरेस्ट और है एमरल्ड ओर जो कि आपको सिर्फ़ माउंटेन के बायो में देखने के लिए मिलेगी। बीच में माउंटेन्स के बीच में आपको टेरन वैली जो देखने के लिए मिलेगी, इसमें आपको कहीं ना कहीं एमरल्ड के ओर देखने के लिए मिल जाएँगे। वैसे एमरल्ड के ओर का ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं है, इससे हमें सिर्फ़ एमरल्ड ही मिलेंगे, जो कि हमें विलेजर काफ़ी ज़्यादा आसानी से दे देता है। लेकिन फिर भी नेचुरली जनरेटेड काफ़ी ज़्यादा रेयर होता है। इसको आप सिल्क टच से तोड़ के अपने घर में भी सजा सकते हो। नंबर थर्टी अगर कोई अपना विलेजर भाई सो रहा होता है और उसके ऊपर अगर हम लावा डाल दे तो भाई उसको कुछ डैमेज नहीं पहुँचता। लावा हवा में ही रह जाती है। इसको अपने ऊपर लावा आती हुई दिख भी रही होगी, क्योंकि ये भाई साहब आँखें खोल के ही सोते हैं। नंबर ट्वेंटी नाइन आइटम फ्रेम्स तो देखी होगी Minecraft में, जिसके अंदर हम कोई भी चीज़ हम ऐसे फ्रेम करके रख सकते हैं, फिर उसको दीवार पे टंगा सकते हैं या फिर चेस्ट के आगे लगा सकते हैं, ताकि आपको पता रहे कौन सी चेस्ट में कौन सा मटेरियल है। और जो इसके बारे में मैं आपको फैक्ट बताने वाला हूँ, वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। तो मान लो आपने सामने आइटम फ्रेम लगा दिया, उसके बाद आपने एक एरो फायर करी, वो भी फ्लेम वाली। तो जो यार उसके अंदर से फायर निकलेगी ना, वो वहीं पे फ्रेम हो जाएगी, वो भी परमानेंटली जी हाँ बिल्कुल परमानेंट एंड इस चीज़ का यूज़ करते हुए आप काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग अमेजिंग बिल्ड कर सकते हो। जैसे कि ये वाला मैंने फायर टावर बनाया है, जो रात में दिखने में एकदम अति सुंदर लगता है, और इसकी फायर कभी नहीं बुझने वाली। 28 नंबर ये वाला जो फैक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा रैंडम है, लेकिन मेरे को एकदम बढ़िया लगा। तो डेजर्ट टेंपल तो आपने देखा ही होगा। तो क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि डेजर्ट टेंपल का ये वाला हिस्सा और एक बीकन सेम दिखते हैं? इनफैक्ट अगर आप इसके अंदर जाते हो और जहाँ जहाँ पे जगह छुटी हुई है, वहाँ पे भाई किसी भी टाइप के ब्लॉक लगा दो मतलब जो बीकन में यूज़ होते हैं। एंड इसके बाद जो ऊपर जगह छुटी हुई है, उसके अंदर बीकन लगाओगे तो ये देखो भाई पूरा फुल पावर्ड बीकन यहाँ पे बिल्कुल रेडी है। और जो उसकी लेजर है वो भी बिल्कुल एकदम सेंटर से निकलती है। कुछ तो कनेक्शन हो सकता है, अगर आपको भी ऐसा लगता है लाइक ठोको। बीकन के बारे में और भी फैक्ट्स है, सुनना चाहोगे? चलो सुना ही देता हूँ। तो आप में कभी ना कभी क्यूरियोसिटी तो हुई होगी और आपने सोचा होगा कि ये जो बीकन की बीम है, ये आसमान में कहाँ तक जाती है। चलो आज ये भी पता लगा लेते हैं। तो लेवल 329 तक तो सब कुछ बढ़िया रहेगा, लेकिन जैसे 329 से 330 तक जाओगे, ये गायब हो जाएगी। जी हाँ यार, मुझे लगा यार कहीं मस्त वाली जगह पे लेके जाएगी हमें, लेकिन यार ये तो ऊपर जाके गायब ही हो जाती है। लेकिन यार बीकन अपना बहुत ही ज़्यादा ओपी चीज़ है। इसकी बीम आप 12 मिलियन कलर्स में बना सकते हो मतलब अलग अलग ग्लास लगा के अलग अलग कॉम्बिनेशन करके। एंड अभी जो ये बीकन ऐसा दिखता है ना, पहले वाले वर्जन में कुछ ऐसा दिखता था। सत्ताईसवां नंबर। तो ये फैक्ट है Minecraft के नए वाले अपडेट 1.17 क्लिफ एंड केव्स में आने वाले मॉब वार्डन के बारे में। तो ये कोई ऐसा वैसा मॉब नहीं होने वाला, ये बिल्कुल ही अंधा मॉब होएगा। और अंधे से मतलब ये मत समझना बिल्कुल इजी मॉब है। इसको Minecraft ने काफी ज्यादा खतरनाक बनाया है। इसके सिर के ऊपर ऐसे दो एंटीना रहता है जिसकी मदद से ये आसपास के एंटिटीज को डिटेक्ट कर लेता है और इसके आने से बिल्कुल एकदम हॉरर वाला इफेक्ट आ जाता है और जो भी आसपास की टॉर्चेस या फिर लाइट होती है वो बीप होने लगती है, मतलब एकदम बंद बुझ बंद बुझ। ये डेफिनेटली आयरन गोलम से बड़ा और आयरन गोलम से स्ट्रॉन्गर होने वाला है और जितनी बार इसको मारोगे उतनी ही तेजी से आपकी तरफ बढ़ता रहेगा। अगर आपने पूरा नेदरराइट का आर्मर भी पहन रखा है ना तो भी ये आपकी एक हिट में पावर आधी कर सकता है। अब बोलो इजी है या नहीं? अब भाई फैक्ट्स तो कुछ ऐसे ही कहते हैं, अब तो आने के बाद ही देखेंगे कि कैसा मॉब है। नंबर 26। तो Minecraft के अंदर कितनी सारी कैट्स है, सफेद, भूरी, पीली और काली भी। एंड Minecraft के अंदर एक स्वाम्प नाम का बायोम भी है। एंड अब आप सोच रहे होंगे कि भाई यार इन दोनों का क्या रिलेशन है, मैं बताता हूँ। इस वाले बायोम में आपने यार एक हट देखी होगी जिसको विच हट कहते हैं, जिसके अंदर अपनी पागल विच रहती है और उसके साथ एक ब्लैक कलर की कैट भी रहती है। यहाँ तक तो सब कुछ परफेक्ट है। तो फैक्ट ये है गाइस, जो कि आपको शायद नहीं पता होगा कि अगर कोई भी बिल्ली अगर हम इसके अंदर स्पॉन करवाएंगे वो भी ब्लैक कलर की ही होगी और उसके बिल्कुल जस्ट साइड में भी अगर आप स्पॉन कराओगे तो वो अलग अलग कलर की हो सकती है, लेकिन अंदर सिर्फ ब्लैक कलर की। मैंने ये जो आगे वाला प्लेटफॉर्म है उसको थोड़ा एक्सटेंड करने का भी ट्राई करा, लेकिन वहां पे भाई बिल्ली अलग कलर की और अंदर ब्लैक कलर की। भाई साहब ये विच भाई कुछ तो काला जादू करती है। नंबर 25। और आपको पता ही होगा कि यार Minecraft का जो ओवरवर्ल्ड है वो काफी ज्यादा बड़ा होता है और उसमें जो मशरूम फील्ड्स होता है, मतलब जो मशरूम वाला बायोम होता है वो सिर्फ 0.056% होता है। ऑफ कोर्स ये काफी ज्यादा रेयर बायोम होती है, लेकिन जो सबसे ज्यादा रेयर बायोम होती है Minecraft में अभी तक वो है guys modified jungle edge biome, जो कि सिर्फ 0.00027% होती है। और ये वाली बायोम इतनी स्पेशल इसलिए होती है क्योंकि इसके पास में ही बिल्कुल स्वाम्प हिल्स होता है, जो कि अगेन एक काफी ज्यादा रेयर बायोम होती है। और बिल्कुल अगर इसी के साइड में एक जंगल बायोम स्पॉन हो जाए तो ये पूरा एक मॉडिफाइड जंगल एज बायोम बन जाता है। काफी ज्यादा दिखने में नेचुरल लगता है, मतलब दूसरी साइड अलग कलर होता है बिल्कुल फेड सा ग्रीन, और इस साइड होता है काफी ज्यादा एक डार्क और एकदम ग्रीनरी वाला कलर। नंबर 24, आपने क्रीपर हेड तो देखा ही होगा, वही क्रीपर हेड जो हमें चार्ज क्रीपर जब नॉर्मल क्रीपर के साइड में फूटता है तो उसका निकल जाता है सिर, वही वाला क्रीपर हेड। तो भाई वो सिर्फ सजाने के लिए नहीं होता, उसका भाई रियल में यूज भी है। मैं बताता हूँ, चिंता का ही कर रहे हो। तो अगर अपना कैरेक्टर क्रीपर हेड पहन लेता है तो क्रीपर उसको दूर से डिटेक्ट ही नहीं कर पाएगा। ऐसा नहीं है बिल्कुल गोद में जाके बैठ लो फिर भी कुछ नहीं कहेगा। मैं आपको पूरा एग्जाम्पल से समझाता हूँ। तो ये है अपना प्यारा स्टीव और ये जाने वाला है क्रीपर के पास। तो देख लो भाई क्रीपर कितनी दूर से इसको डिटेक्ट कर रहा है। अब इसने पहन लिया क्रीपर हेड, देख लो भाई यार कितनी कम दूरी है और अब जाके इसने डिटेक्ट करा है। अब तो आप यार इसको यूज समझ ही गए होंगे। ये मतलब यार क्रीपर की जो डिटेक्शन पावर है उसको 50% कम कर देता है। ये देख लो बिल्कुल लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ। स्टीव जाता है क्रीपर हेड पहन के और जैसे ही उतारता है ट्रिगर हो जाता है भाई अपना क्रीपर। नंबर 23, क्रीपर से यार मेरे को एक और बात याद आई, जो यार अपने क्रीपर होते हैं वो हमेशा फूटते ही हैं, उनके पास चले जाओ तो, या फिर आप फ्लिंट यूज कर सकते हो जिससे उन्हें आग लगती है और वो फूट जाते हैं। लेकिन वही वाली आग अगर आप फायर चार्ज से लगाओगे तो वो सिर्फ नॉर्मल जलेंगे, फूटेंगे बिल्कुल भी नहीं। नंबर 22। तो किसी दिन आप नेदर के अंदर ऐसे ही घुमाई कर रहे हो, आपके पास एक फर्नेस है, एक बकेट है और कुछ वेट स्पंजेस, एंड मान लो आपको सिर्फ नेदर के अंदर ही पानी चाहिए, पता नहीं क्यों चाहिए होगा लेकिन मानने में क्या जा रहा है, सोचो जरा कैसे मिल सकता है। तो शायद आपको ये बात पता नहीं होगी, अगर हम वेट स्पंजेस को फर्नेस में डाल के स्मेल्ट करते हैं तो वो सूख जाते हैं, एंड नीचे अगर हम लावा की बकेट डालते हैं तो लावा तो गायब हो जाता है, लेकिन बकेट के अंदर पानी आ जाता है, वो भी फ्री का। नंबर 21। वैसे बात करें Minecraft के सबसे ज्यादा रेयर फूड आइटम की तो वो है गाइस गोल्डन इंचेंटेड एप्पल, जो कि आपको सिर्फ किसी चेस्ट में पड़ा हुआ दिखेगा। वैसे पहले हम इसको क्राफ्ट भी कर सकते थे, और डेजर्ट टेम्पल में इसका स्पॉन होना कुछ 1.4% के आसपास होता है, तो समझ लो भाई कितना ज्यादा रेयर आइटम है। इसको खाने के बाद आपको चार चार पावर मिल जाती है कुछ टाइम के लिए। नंबर 20। तो Minecraft का जो पानी है ना वो काफी ज्यादा अलग बिहेव करता है, बट एटलीस्ट यार ग्रेविटी फॉलो करता है, नहीं तो उड़ता हुआ पानी बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। एंड अगर आप बहुत ही ज्यादा हाइट से अगर पानी के अंदर कूद जाओ तो आपको बिल्कुल भी डैमेज नहीं पहुंचेगा। रियल लाइफ में ऐसा करने का बिल्कुल ट्राई मत करना। और ये एमएलजी का क्या सीन है, इसका तो भाई बिल्कुल ही अलग कॉन्सेप्ट है। किसी भी ऊंची जगह पे बस आपके पास बाटली होनी चाहिए, वो भी पानी से भरी हुई। नीचे गिरने से जस्ट पहले बस वाटर प्लेस कर दो, बच गई आपकी लाइफ, बिल्कुल भी डैमेज नहीं पहुंचा। उन्नीसवां नंबर। एंड आपने लूटिंग थ्री के बारे में तो जरूर सुना होगा, स्वॉर्ड पे लगने वाले काफी ज्यादा तगड़ी इंचेंटमेंट है, जिस भी मॉब को मारो वो डबल से ट्रिपल लूट कर देता है। ये स्वॉर्ड के अलावा किसी और चीज पे नहीं लगती है, लेकिन आप इसको बो पे यूज कर सकते हो। बताऊं कैसे? सिंपल राइट हैंड से अपनी बो चलाओ और लेफ्ट हैंड में ये स्वॉर्ड पकड़ लो, लूटिंग काम करेगी जिस भी मॉब को मारोगे। नंबर 18। तो आपने ये तो जरूर सुना होगा कि Minecraft का वर्ल्ड बहुत ज्यादा बड़ा होता है, लेकिन कितना बड़ा होता है ये आपने कभी सोचा है? एकदम सिंपल वर्ड में इसका जवाब है कि इन्फिनाइट होता है। बट Minecraft के अंदर अगर हम वर्ल्ड बॉर्डर चेक करें तो वो कुछ 60 मिलियन के आसपास आता है। ये 60 मिलियन ही है ना। एंड वहां पे सर्वाइवल में पहुंचते पहुंचते तो आप बूढ़े हो जाओगे, लेकिन अगर आपकी इतनी इच्छा हो रही थी इस कमांड से आप पहुंच सकते हो। Slash TP your good name two nine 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 nine, और इस वाले सिंबल को क्या कहते हैं, फिर से two nine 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 eighty three. और यहाँ पे आपको सामने दिख जाएगा अपना वर्ल्ड बॉर्डर। एंड इसके पार जाने का ट्राई करोगे तो बिल्कुल भी नहीं जा पाओगे और ना ही कोई और मॉब जा पाएगा। एंडर पर्ल यूज कर लो या फिर बॉर्डर के लाइन पे ही जस्ट एक बोर्ड प्लेस करके अंदर घुस जाओ। एक दो ब्लॉक पे तो आपको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन थोड़ा और दूर जाओगे तो सर्वाइवल में आपको डैमेज पड़ने लगेगा। वैसे कोई दूसरे मॉब को मैंने ले जाके ट्राई करा, उनको डैमेज नहीं पड़ता है। और यहाँ पे बंदे आके अलग अलग क्रिएटिव ब्लॉक्स बनाते हैं, हम भी इतना दूर आके तो बना ही लेते हैं। तो सबसे पहले हम अलग अलग डिजाइन की स्लैब से एक अलग ब्लॉक बनाएंगे। ये गया अपना पहला स्लैब, ये गया दूसरा, यहाँ लगा पिस्टन। ओ भाई ये तो सही बन गया। एंड इसको मैं तोड़ नहीं पा रहा, पता नहीं कोई रीजन से। नंबर 17। एंड जो अपना अगला वाला फैक्ट है वो तो काफी ज्यादा मजेदार है। इवन मेरे को भी पता नहीं था भाई इसके बारे में तो, तो मैंने कम्युनिटी पोस्ट में भी डाला था कि एंडर ड्रैगन एक मेल होता है या फिर एक फीमेल है। तो भाई 18% बंदे बोल रहे हैं कि मेल है और बाकी के यार सारे बंदे बोल रहे हैं फीमेल है। भाई साहब मेरे को तो यकीन ही नहीं हुआ, ये बात ऑलरेडी बंदों को पता कैसे है। वैसे मैं उन्हीं अठारह परसेंट में आता हूँ जिनको अभी भी लगता कि एंडर ड्रैगन एक मेल है। ऑब्वियसली यार वो अगर एग ड्रॉप करती है तो वो फीमेल ही होगी, मैंने इतना थोड़ा लॉजिक लगाया नहीं। वैसे एंडर ड्रैगन को फीमेल की तरह तो किसी ने ट्रीट नहीं किया, मतलब ऐसा बोलते हैं ना भाई एंडर ड्रैगन बहुत खतरनाक होता है, एंडर ड्रैगन बहुत ज्यादा बड़ा होता है, एंडर ड्रैगन अपना वो ब्रीथ छोड़ रहा है, वो गोला जो होता है। लेकिन कभी आपने ऐसा कभी सुना है कि एंडर ड्रैगन बहुत बड़ी है, वो बहुत ज्यादा खतरनाक है? ऐसा तो भाई कोई नहीं बोलता। तो भाई कैसे पता चलेगा कि एंडर ड्रैगन एक फीमेल है? अब तो बिल्कुल ये प्रूफ हो चुका है। जो Minecraft के डेवलपर है नॉच भैया, उन्होंने कंफर्म कर दिया कि ये एक फीमेल है और इसका नाम जीन है। भाई साहब हद ही कर दी, ये तो भाई मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता था कि एंडर ड्रैगन एक फीमेल है और उसका नाम जीन है, ये तो भाई मेरे को बिल्कुल ही पता नहीं था। लेकिन शायद अब ज्यादा मजा आएगा क्योंकि हम उसका अंडा चुरा के भागने वाले हैं ना। नंबर सिक्सटीन, Minecraft में हम ज्यादा देर के लिए चल लेते हैं तो अपने हंगर लेवल कम हो जाते हैं और भागने पर तो और तेजी से कम होते हैं। बट यहाँ पे भी एक छोटी सी मिस्टेक है, अगर हम बोटिंग करें तो एक भी हंगर लेवल कम नहीं होता, चाहे कितने टाइम के लिए बोटिंग करें। अब आप ही बताओ बोटिंग में ज्यादा एनर्जी लगती है या फिर सिंपल चलने में? एंड जैसे ही हमें भूख लगती है हम खाना खा लेते हैं, वैसे यार एक प्यास वाला फीचर भी होना चाहिए था, क्योंकि यार Minecraft में वाटर बॉटल तो होती है ना। लेकिन यार फिर मेरे हिसाब से कुछ ज्यादा ही हार्डकोर हो जाता। नंबर फिफ्टीन, तो क्या आपको पता है Minecraft में कितने टाइप के वर्ल्ड होते हैं? मेरे साथ गिनते जाओ। तो सबसे पहले तो यार अपना डिफॉल्ट वाला होता ही है जिसके अंदर हम नॉर्मली Minecraft खेलते हैं अपना। इसके अलावा होता है इसमें सुपर फ्लैट, मतलब कि यार जो अपना वर्ल्ड है बिल्कुल फ्लैट होगा, एकदम सीधा चलता जाएगा, कोई भी उबड़ खाबड़ नहीं। इसके अलावा होता है एक एम्पलीफाइड। एम्पलीफाइड का मतलब जो अपना वर्ल्ड है वो थोड़ा सा इनहेंस हो जाता है, और इनहेंस से मेरा मतलब है जो यार सारी चीजें होती है इसके अंदर काफी ज्यादा बड़ी हो जाती है। मेरे को तो भाई ये सबसे बढ़िया लगा। इसके अलावा वर्ल्ड टाइप होता है लार्ज बायोम, जैसा कि नाम सजेस्ट करता है इसमें जो बायोम होता है वो काफी ज्यादा बड़े होते हैं। और बायोम से रिलेटेड एक और वर्ल्ड होता है सिंगल बायोम, मतलब जिस बायोम में आप स्पॉन होगे, जैसे कि हम यहाँ पे डेजर्ट में स्पॉन हुए तो ये बायोम कभी खत्म नहीं होने वाला, ना ही कोई दूसरा बायोम आने वाला है, सिर्फ एक ही बायोम होएगा। एंड नेक्स्ट वाला है फ्लोटिंग आइलैंड। इसको आप ऐसे समझ लो कि एंड सिटी है लेकिन ओवर वर्ल्ड में। इसमें आपको काफी सारे फ्लोटिंग आइलैंड, मतलब यार उड़ते हुए आइलैंड दिखेंगे। एक और अजीब सा वर्ल्ड है जिसको हम केव्स कहते हैं, और जी हाँ इसके अंदर अपना वर्ल्ड सारा केव के अंदर होता है। भाई बहुत ही अजीब है ये वाला, पूरा टाइम वैसे अंधेरा ही अंधेरा रहता है इसमें। आप गिन तो रहे थे ना मेरे साथ। एंड ये चीज यहाँ पे खत्म नहीं होती, एक सीक्रेट मोड भी आता है जिसका नाम है डीबग मोड। अब यार ये मोड किस लिए बना है वो तो मेरे को बिल्कुल पता नहीं, क्योंकि यार इसमें हर जगह जितने भी Minecraft के अंदर आइटम या फिर ब्लॉक्स होते हैं वो सारे ऐसे हवा में बिछा रखे होते हैं। मेरे को तो बिल्कुल समझ नहीं आया भाई Minecraft क्या करवाना चाह रहा है। नंबर फोर्टीन, तो अभी अभी भाई मैं यहाँ पे क्रॉप लगा रहा था और मेरे दिमाग में एक चीज आई, क्या हम इन क्रॉप को सबसे फास्ट तरीके से उगा सकते हैं बिना कोई बोन मिल का यूज करे? बोन मिल में तो भाई एक मिनट में उग जाती है। ऐसी हंड्रेड परसेंट कोई तगड़ी चीज तो बिल्कुल नहीं है, बस आप थोड़ी बहुत चीजें चेंज कर सकते हो, उससे थोड़ा बहुत टाइम का इधर उधर फर्क पड़ेगा। तो अगर आप Minecraft के अंदर रो में फार्मिंग करते हो, वो भी अलग अलग क्रॉप एक ही जगह पे तो आपके थोड़े से चांसेस है कि वो वाली क्रॉप आपकी तेज़ी से उगेगी, बिल्कुल थोड़ी सी ज़्यादा स्पीड में। और वैसे मैं बता दूँ, जो शुगर केन और कैक्टस होता है वो सबसे ज़्यादा तेज़ी से ग्रो होते हैं, और ये मोटे वाले पंपकिन और मेलन सबसे ज़्यादा धीरे। और शुगर केन से मेरे को एक और चीज़ याद आई यार, एक डाउट क्लियर करना है मेरे को। पहले मेरा ऐसा मानना था कि अगर शुगर केन हम सैंड पे उगाते तो वो जल्दी उग जाता है, आप इसको किसी भी चीज़ पे उगा दो जिसपे ये लग सकता है, सब पे बराबर ही ग्रो होगा। नंबर थर्टीन। तो जो यार एनविल होता है ना, वो Minecraft के काफ़ी सारे लॉजिक यूँ ही ब्रेक कर देता है। इसको देख के और इसकी आवाज़ सुन के तो ऐसा लगता है ये काफ़ी ज़्यादा हैवी ब्लॉक है, लेकिन अगर इसको हम ग्लास पे गिराते हैं तो ग्लास का कुछ भी नहीं बिगड़ता, और ग्लास मेरे हिसाब से काफ़ी कमज़ोर होना चाहिए। एंड अगर हम एनविल को ऊपर से किसी फ्लावर, सैपलिंग या फिर इवन टॉर्च पे भी गिराते हैं तो ये पॉप आउट हो जाता है। एंड यही वाला एनविल अगर हम सेम हाइट पे इस डेड बुश पे गिराएँगे जो हमें डेजर्ट में मिलता है, तो डेड बुश डेड हो जाएगा। एंड आपको क्या लगता है किसका वेट ज़्यादा होगा, अपने प्यारे स्टीव का या फिर इस एनविल का? कमेंट्स में ज़रूर बताना, क्योंकि ये एनविल अगर हम किसी क्रॉप पे या फिर टर्टल एग पे गिराते हैं तो ये इजीली पॉप आउट हो जाता है, लेकिन अगर अपना बंदा इस पर चढ़ जाता है तो भाई फिर कौन सी भी क्रॉप हो या फिर कौन सा भी टर्टल एग हो, इजीली कुचल जाएगा। वैसे तो यार ये एनविल Minecraft के काफ़ी सारे लॉजिक तोड़ देता है, लेकिन उसी के साथ एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी डिटेल भी देके जाता है। अगर हम इसको ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं इसके ऊपर क्रैक्स आने लग जाते हैं, और एक टाइम ऐसा आएगा कि ये बिल्कुल ही टूट जाएगा। नंबर ट्वेल्व। ओके, अब हम बात करते हैं Minecraft की कुछ ऐसी चीज़ें जो आज तक किसी भी बंदे ने नहीं देखी है, लेकिन उनका नेचुरली स्पॉन होना पॉसिबल है। तो ये जो आप स्क्रीन पे मॉब देख रहे हो, ये अभी तक का मोस्ट रेयर मॉब है Minecraft का, और इसका परसेंटेज आप स्क्रीन पे देख सकते हो इतना ज़्यादा लंबा है कि इसको पढ़ने में भी इतना ज़्यादा टाइम लग जाएगा। मतलब मुश्किल से किसी एक बंदे ने शायद अभी तक इसको देखा होगा नेचुरली स्पॉन होते हुए। इसको स्पॉन करवाने का कमांड भी बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, मेरे से तो कमांड से भी स्पॉन नहीं हुआ। इसमें एक चिकन होती है, उसके ऊपर एक बेबी ज़ॉम्बी विलेजर बैठा होता है जिसके लेफ़्ट हैंड में आयरन की स्वॉर्ड होती है और उसने एक पूरा डायमंड का आर्मर पहना होता है। और भी यार काफ़ी सारे इनके कॉम्बिनेशन वगैरह होते हैं, जैसे कि ब्राउन पेंडा पे एक छोटा बेबी हस्क बैठा हो। काफ़ी सारी कंडीशंस वगैरह चाहिए होती है इनको स्पॉन करवाने की। और मैंने ऐसा सुना है कि ये सिर्फ़ थर्टी फ़र्स्ट अक्टूबर को ही स्पॉन होता है। और भी यार काफ़ी सारी कंडीशन चाहिए, जैसे कि ये डेजर्ट में ही 44 लेवल के नीचे स्पॉन होगा। काफ़ी सारी यार कंडीशन वगैरह होती है। और अगर आपको ऐसा कभी मॉब देखने के लिए मिल जाए तो आप अपने आप को Minecraft का सबसे ज़्यादा लकीएस्ट प्लेयर कह सकते हो। नंबर इलेवन। तो पहले Minecraft के अंदर गाय थी, शीप थी, यहाँ तक घोड़ा भी था, लेकिन अब Minecraft के अंदर आपको गोट भी देखने के लिए मिल जाएगी। हम सोच रहे थे 1.17 में वार्डन जैसा खतरनाक मॉब आएगा, लेकिन बकरी, सीरियसली? चलो ये भी ठीक है, लेकिन एक बात तो कहनी पड़ेगी, ये जो बकरी है वो वार्डन से भी ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि ये गोट्स 10 ब्लॉक तक जंप मार सकती है एंड हम इनको इतनी ऊंचाई से भी गिराएँगे तो भी बच जाएगी। तो ये गोट्स Minecraft के अंदर आपको ऊँचे वाले इलाकों में ज़्यादा देखने के लिए मिलेगी, जैसा कि अपना माउंटेन बायोम। इनको आप शीप या काउ की तरह ब्रीड करा सकते हो वीट से।
हम शीप मारते तो वो खाना देती है या फिर वूल देती है। काउ हमें लेदर देती है और स्टिक देती है। हॉर्स भी हमें लेदर देता है, लेकिन इसको मारने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि ये कुछ भी ड्रॉप नहीं करती। बट आप इसको मिल्क कर सकते हो। अभी तक गाय मिल्क देती थी, बहुत पहले स्क्विड्स भी मिल्क देते थे, अब ये भी मिल्क दे सकती है। और हाँ, इनको फेंस के अंदर रखने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि इतनी ऊँचे छलांगे मार लेती है। इससे बढ़िया लीड से बाँध कर वो सबसे बढ़िया रहेगा। वैसे तो ये सारी गोट एकदम पेसिव होती है, मतलब आप इसको मारो ये कुछ भी नहीं करेगी, लेकिन कुछ कुछ गोट हमें अटैक भी कर सकती है। तो यहाँ पे मैं बहुत सारी गोट स्पॉन कर देता हूँ और इस विलेजर को बलि बनाते हैं। ये देखो भाई टक्कर मार रही है ना। एंड अगर आप काफ़ी ज़्यादा लकी रहे तो आपको एक पागलों की तरह चिल्लाने वाली भी बकरी मिल जाएगी। अजीब अजीब चीज़ें डाल रहे भाई Minecraft वाले। एंड मैंने ये भी सुना कि अगर एक बकरी किसी ब्लॉक को हिट करती है तो वो अपना हॉर्न भी ड्रॉप कर देती है। बस मैंने ये सुना, ये ट्राई करके देखा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ यार। नंबर टेन, ये वाला सीन तो आपके साथ कभी ना कभी ज़रूर हुआ होगा। आप अपना मस्त खड़े होके अपने चेस्ट में सामान इधर उधर कर रहे होंगे और तभी पीछे से ये मनोज क्रीपर आया होगा और फिर धूम धड़ाके के साथ आपका सामान भी सारा इधर उधर कर देता होगा। तो इससे बचने के लिए मैं आपको एकदम सॉलिड वाला उपाय बताता हूँ। सिंपल, जहाँ पे आप अपनी चेस्ट प्लेस करते हो वहाँ पे ऐसे चार ब्लॉक्स हटा देना, उसके बाद चेस्ट पे राइट क्लिक करके उसके अंदर पानी भर देना, मतलब चेस्ट के बाहर पानी भर देना और तैयार है आपकी ओवर पावर चेस्ट जिसको क्रीपर से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। इवन इसके साइड में आप धमाके कर दोगे ना फिर भी आपकी चेस्ट एकदम सिक्योर रहेगी। वैसे क्रीपर से रिलेटेड मेरे को एक और फैक्ट याद आया। नंबर नाइन, Minecraft का तो आपका पता ही, इसमें कितने सारे मॉब्स है। बिल्कुल एक छोटी सी सिल्वर फ़िश या एंडरमाइट से लेके बड़े मॉब्स जैसे घास या फिर एंडर ड्रैगन, और जो अभी नए वाले अपडेट में वार्डन आने वाला है वो तो आयरन गोलम से भी बड़ा है। तो Minecraft में इतने सारे मॉब्स है, लेकिन आपको इसमें से सबसे ज़्यादा बेकार, सबसे ज़्यादा भद्दा मॉब कौन सा लगता है? मेरे को तो भाई क्रीपर बहुत ही ज़्यादा बेकार लगता है, और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो अब मैं आपको क्रीपर्स के थोड़े बहुत मज़ेदार एकदम इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताता हूँ। तो सबसे पहले तो भाई क्रीपर है ना एक गलती से क्रिएट हुआ है, मतलब जो वहाँ पे Minecraft के डेवलपर थे उन्होंने गलती से क्रीपर को बना दिया है। बेकार सा मॉब गलती से बनाया गया है जो कि यार कैट से डरता है भाई, हद हो गई। एक और बढ़िया बात बताता हूँ मैं आपको, तो हम क्रीपर को कुछ ऐसे देखते हैं, मतलब एकदम नॉर्मल वे में, लेकिन हमें क्रीपर कैसे देखता है वो आज हम देखने वाले हैं। मतलब आज हम क्रीपर का व्यू देखने वाले हैं। तो ये देख सकते हैं आपके सामने क्रीपर हमें यहाँ पे ऐसे देखता है, पूरा भाई यहाँ पे ग्रीन हो रखा है। इसका व्यू देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा एकदम क्रीपी सा एकदम पूरा ग्रीन होता है, कुछ अच्छे से यार दिख भी नहीं रहा। नंबर एट, हमने यार क्रीपर की इतनी तारीफ़ कर ली है तो थोड़ी यार एंडरमैन की भी कर ही लेते हैं। तो हमने क्रीपर का व्यू देख रखा है, वो कुछ ऐसा दिखता है बिल्कुल हरा भरा। लेकिन क्या आपको पता है एंडरमैन इस दुनिया को, मतलब Minecraft की दुनिया को कैसे दिखता है? मैं इस दुनिया को कह रहा था। तो जी हाँ, एंडरमैन कुछ ऐसा दिखता है, सारा कलर इन्वर्टेड, बहुत ही अजीब है, पता नहीं यार इसको कैसे दिखता होगा। एंड अगर आपने एक बार एंडरमैन की आईज में देख लिया तो आपको पता है वो पागल हो जाता है। लेकिन एक ट्रिक है यार इससे बचने के लिए। तो अगर आपने एक बार आंखों में देख लिया ना, तो अगर आप वो आई कॉन्टेक्ट मेंटेन करके रखोगे तो एंडरमैन आपके पास बिल्कुल भी नहीं आएगा। लेकिन एकदम सीधी लाइन में मेंटेन करके रखना होगा, थोड़ा बहुत भी हिला दिया तो भाई आपका काम हो गया। नंबर सेवन, तो अब मैं आपको नेदर के बारे में थोड़े से विचित्र फैक्ट्स बताता हूँ। तो यार जो नेदर का सरफेस होता है वो थोड़ा सा अलग बिहेव करता है, ये काफी ज्यादा गर्म है। एंड जब भी हम इधर पानी डालने का ट्राई करते हैं वो इंस्टेंट सूख जाता है। या फिर यहाँ पे वेट स्पॉन्जेस रखोगे वो भी एकदम से सूख जाएंगे, एकदम हॉट वाला सीन है। बट अगर आपको नेदर के अंदर पानी स्टोर करना है, मैं बताता हूँ कैसे कर सकते हो। तो आपको सिर्फ एक कोल्ड ड्रम चाहिए, उसके अंदर आप वाटर स्टोर कर सकते हो। जी हाँ, नेदर के अंदर पानी आप स्टोर कर सकते हो। फिर वाटर बॉटल से लेके आप इसको पी भी सकते हो। वैसे पीने का कोई फायदा नहीं है, फिर भी भाई फ्लेक्स तो कर ही सकते हो नेदर के अंदर पानी पी के। एक और बोनस फैक्ट बताता हूँ नेदर के बारे में। तो अगर हम लावा डालते हैं अपने ओवरवर्ल्ड में तो वो कुछ इतना फैलता है, एंड उतना ही लावा अगर हम नेदर के अंदर डालेंगे तो भाई डबल स्प्रेड होएगा, है ना एकदम अमेजिंग। नंबर सिक्स, तो ऐसा आपके साथ कभी ना कभी तो हुआ ही होगा कि आप कोई काव या फिर शीप लेके आ रहे हो, उनको फेंस के अंदर बंद कर रहे हो और पीछे देखो तो वो निकल चुकी है। और फेंस के अंदर आना जाना भी काफी ज्यादा मुश्किल काम है भाई, कभी भी निकल लेते हैं। और कुछ लोग तो यार ऊपर कारपेट लगा देते हैं और अंदर घुस जाते हैं। मैं इससे भी आपको तगड़ी ट्रिक बताता हूँ। तो ऐसे आप एक पूरी फेंस बना लो और सामने से एक फेंस तोड़ के उसको अंदर की तरफ दो फेंस लगा दो। ऐसा लगेगा कि पूरा खुला रास्ता है, लेकिन आपकी शीप या फिर काव कोई भी बाहर नहीं आ पाएगा और आप तो इजिली अंदर जा ही सकते हो। या फिर आप ट्रैप डोर यूज कर सकते हो, सीधा आप इसके अंदर जा सकते हो, लेकिन बाहर कोई भी नहीं आ सकता। लेकिन अगर आपको एक ऐसा रूम बनाना है जिसके अंदर सिर्फ आप ही जा सकते हो बिना कोई डोर वगैरह लगाए, तो सामने भाई यार रेल बिछा दो, इसके अंदर कोई नहीं आ पाएगा। या फिर यार एंड रोड लगा दो, इसके बीच में से आप तो निकल लोगे लेकिन और कोई नहीं आ पाएगा। एंड अभी तक अगर आप एंड सिटी नहीं गए तो यार कॉपर रॉड यूज कर लो, दिखने में तो भाई बढ़िया लगती है, बाकी यार इसके अंदर कोई भी नहीं घुस पाएगा आपके अलावा। नंबर फाइव, तो Minecraft में एक्सपीरियंस बढ़ाते बढ़ाते यार अपनी हालत खराब हो जाती है, इसलिए अब हम ट्राई करने वाले एकदम फास्टेस्ट तरीका जीरो से थर्टी लेवल जाने तक का। और थर्टी तक इसलिए जाएंगे क्योंकि इंचेंटिंग टेबल में मैक्सिमम थर्टी तक ही इंचेंटिंग होती है। तो वैसे तो Minecraft के अंदर एक्सपीरियंस गेन करने के बहुत सारे तरीके हैं, क्रॉप उगा लो, विलेजर के साथ ट्रेड कर लो, या फिर कोई काव ही ब्रीड कर दो, सबसे थोड़ी थोड़ी एक्सपी मिल ही जाएगी। लेकिन बिना कोई एक्सपी फार्म बनाए या फिर मॉब ग्राइंडर बनाए एक्सपी आपको सबसे फास्ट मिल सकती है माइनिंग से। आप कोई भी और माइनिंग करते हो तो आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस लेवल मिलता है, लेकिन जो अपना नेदर के अंदर क्वार्ट्ज होता है वो सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस लेवल देता है और नेदर में तो वो भरे रहते हैं। एक गोल्डन हेलमेट और एक फायर रेजिस्टेंट पोशन लेके चला जाओ सीधे नेदर में, तीस चालीस मिनट की माइनिंग में ही आप लेवल थर्टी पहुंच जाओगे। या फिर आपका जिगरा एकदम भारी वाला है तो सीधा जाके एंडर ड्रैगन को ही मार दो, फिर तो भरपूर एक्सपी मिलेगी। नंबर फोर, Minecraft में लगभग हर एक ब्लॉक हम तोड़ सकते हैं, चाहे वो ऑब्सिडियन हो चाहे वो बेडरॉक हो गया। लेकिन एक चीज नहीं टूटती भाई, एंड पोर्टल फ्रेम। एंड अगर इसको आपको तोड़ना, सिंपल एक ग्रास ब्लॉक रखो साइड में, एक मशरूम रखो और बोन मिल से उगा दो, ये टूट गया आपका एंड पोर्टल। और फिर भी ये आधा अधूरा भी काम करता है अच्छे से। नंबर थ्री, तो Minecraft में अपना स्टीव बिल्कुल डब्बे की तरह दिखता है और इसकी चाल देखो कितनी निराली है भाई, एकदम डब्बे की तरह ही चलता है। लेकिन भाई जो इसका रियल लाइफ वाला बंदा है वो तो भाई मैं देख के बिल्कुल पागल ही हो गया था यार, इतना ज्यादा भाई फनी है। मैं आपको दिखा तो गाइस, एक मिनट रुक जाओ। मतलब यार कुछ भी जो भी बंदा स्क्वायर शेप का वो स्टीव थोड़ी ना हो सकता है भाई।
लेकिन भाई ये बंदा बहुत ही ज्यादा फनी दिखता है। मेरे को पता है भाई किसी की शक्ल पे नहीं हंसना चाहिए, लेकिन भाई ये बहुत ही ज्यादा फनी दिखता है बंदा। वैसे एक और फोटो भी है यहाँ पे अपने पास स्टीव की, और इसमें अपना बंदा देखो यार कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है, एकदम हीरो लग रहा है भाई अपना बंदा, लेकिन इसकी शक्ल तो अभी भी डब्बे जैसी है। एंड जब गाइस हमने स्टीव को देख लिया तो गाइस हम एक बार एलेक्स को भी देख लेते हैं। और जिसको नहीं पता मैं बता देता हूँ कि एलेक्स एक लड़का है, सॉरी सॉरी क्या बोल दिया भाई मैंने, एलेक्स एक लड़की है लड़का नहीं। ये जो आपको ऑरेंज कलर की चीज दिख रही है वो उसकी पोनी टेल है। मेरे को भी भाई पहले नहीं पता था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इसकी भी हम रियल लाइफ वाली पिक्चर देख ही लेते हैं। तो ये है इसकी रियल लाइफ वाली पिक्चर, काफी ज्यादा सिमिलर दिखती है यार। इसमें भी भाई बिल्कुल same to same pony tail है और हेयर देखो कितने सिमिलर है। स्टीव की भी भाई बढ़िया है, लेकिन यार वो बंदा थोड़ा सही नहीं लगा मेरे को। दूसरा नंबर, तो Minecraft को जब भी कोई पहली बार खेलता है हमेशा बोलता है भाई ये डब्बे वाले गेम है, मतलब हर तरफ बॉक्स ही बॉक्स है, हर तरफ ही स्क्वायर है। मैं भी ऐसा ही बोला करता था, लेकिन आज मैं आपको Minecraft के सारे सर्कल एक ही साथ दिखाता हूँ। सबसे पहले अपनी स्लाइम बॉल देख लो भाई, एकदम सर्कल है। एंडर पर्ल और एंडर आई ये भी दोनों सर्कल है। म्यूजिक डिस्क थोड़ी सी ओवल है, लेकिन कंसिडर कर सकते हैं भाई सर्कल में। स्क्वायर तो भाई बिल्कुल भी नहीं है। और अगर हम रेल को कुछ इस तरफ से लगा दे, ये बन जाता भाई अपना एकदम परफेक्ट सर्कल। और बोन ब्लॉक देखा आपने, इसका ऊपर वाला एरिया देखो, किसी अंधेरे वाली जगह में जाना पड़ेगा। अब देखो भाई इसका ऊपर वाला एरिया एकदम गोल है, और जो अपना स्नोबॉल होता है वो भी एकदम गोल है। एंड क्लॉक और कंपास तो गोल होते ही है। बाकी मैग्मा क्रीम भी गोल होती है देखने में, जो फायर वर्क का स्टार होता है वो भी होता है गोल देखने में, और फायर चार्ज होता है उसको कैसे भूल सकते हैं, जो अपनी गाश थूकती है वो भी गोल होता है। एंड इसके अलावा और भी यार काफी ज्यादा चीज है। ये नया वाला टिकटॉक हैक देखा है जिसमें माइन कार्ट ही अंदर गोल हो जाती है। एंड इसके अलावा एक और हैक है जिसमें जो अपना एंडर क्रिस्टल होता है उसको बार बार अगर एक ही जगह पे स्पॉन करो तो एक सर्कल टाइप बन जाता है। अब बोलो भाई डब्बे वाला गेम है या फिर सर्कल वाला? नंबर वन, तो नेदर में हम नहीं सो सकते, ये सबको पता है। अगर आप बेड लेके जाओगे वहां पे प्लेस करोगे और उसके ऊपर सोओगे तो धूम धड़ाका। बट ये फैक्ट नहीं था, चिंता मत करो। फैक्ट तो ये है कि नेदर के अंदर विलेजर सो सकते हैं। यकीन नहीं होता, लेट्स ट्राई इट. तो विलेजर सिर्फ रात में सोते हैं, लेकिन नेदर में क्या रात क्या सुबह कुछ पता नहीं चलता, क्लॉक की सुई भी घूमती रहती है। तो इसलिए बेहतर यही रहेगा कि रात के टाइम ही नेदर के अंदर आओ और अपने पास ये प्यारा विलेजर है, और जैसे ही आप यहाँ पे बेड रखोगे ये भाई चुपचाप से जाके सो जाएगा। भाई साहब कैसे यार, काश यार हम भी ऐसा कर पाते यार, ये नूबड़े विलेजर कर सकते तो हम क्यों नहीं। ओके मैंने गलती से इसको मार दिया। इसी के साथ गाइज ये वाली वीडियो मैं यहीं पे एंड करता हूँ, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बातें सुन लो मेरी। तो आप में से यार काफी सारे लोग बोलते हैं कि यार अपनी खुद की सर्वाइवल सीरीज बनाओ, एंड मैंने बनाने भी शुरू कर दी। सर्वाइवल सीरीज की वीडियोस फेसबुक पे आने वाली है, ना कि यूट्यूब पे। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में फेसबुक का पेज का, जाके यार फॉलो कर दो, बहुत तगड़ी तगड़ी सीरीज आने वाली है।